StoryJam में आपका स्वागत है। यहाँ आप सुनेंगे kahaniyan, कुछ नई, कुछ पुरानी, कुछ जानी, कुछ अनजानी। Sharad Joshi मेरे प्रिय लेखकों में से एक हैं। शायद आप ये समझ ही गए होंगे क्योंकि पहले भी मैंने उनकी रचनाएं StoryJam में पढ़ी हैं। जब मन उदास हो या मूड उखड़ा हो, जब मायूसी भरी और निराशावादी kahaniyan कुछ ज़्यादा पढ़ ली हों, तो मैं दिल को बहलाने के बहाने खोजती Sharad Joshi के द्वार अक्सर पहुंच जाती हूँ। उनके हास्य व्यंग में बुद्धिमत्ता यानी इंटेलिजेंस और ह्यूमर का एक ऐसा बढ़िया संगम मिलता है जो और कहीं नहीं मिलता। आज उनकी kahani Virginia Woolf Se Sab Darte Hain, आडंबरी समाज पर उनकी तीखी टिप्पणी। आइए सुनते हैं। कुछ दिन हुए हमारे शहर में वो मशहूर पिक्चर लगी जिसका नाम है who is afraid of Virginia Woolf. सभी शहरों में पिछले बरसों में लग चुकने के बाद ये हमारे शहर में आई थी और उसका सिर्फ एक शो हुआ था, काफ़ी था। अच्छे चित्र जिस प्रकार बेआबरू होकर यहाँ से निकलते हैं, उसे देखते हुए इस फिल्म का सिर्फ एक शो लगाना ही उचित था। भीड़ थी। मैनेजर को भीड़ देखकर शायद लगा हो कि दो शो भी चल जाते, पर दूसरा शो खाली रहता। हमारे शहर के सारे स्नॉब्स, बुद्धिजीवी और एलिजाबेथ टेलर के प्रेमी यदि एकत्र किए जाएं तो एक हॉल से अधिक नहीं होते। हुआ यूं कि एक पहले दोपहर एकाएक सचिवालय में ये अफवाह फैल गई कि कतिपय प्रमुख सचिवों के परिवार वर्जीनिया वुल्फ देखने जा रहे हैं। किस्सा यूं शुरू हुआ कि एक छोटा अधिकारी जब सचिव के कमरे में गया और बोला, सर अगर आपको टाइम हो तो कल बंगले पर आ जाऊं, सारी फाइलें लेकर, हालांकि संडे है पर आप, आप जैसा मुनासिब समझें। इस पर बड़ा अफसर कमर पर हाथ रखे कुछ देर सोचता रहा, फिर बोला, कल तो भाई हम पिक्चर देखने जा रहे हैं, वो कौन सी लगी है ना, who is afraid of Virginia Woolf. ये एक क्षण था जब मुस्कुराया जा सकता था। छोटा अफसर हल्के से मुस्कुराया, पर ठीक उसी क्षण बड़े अफसर के चेहरे पर गंभीरता आ गई। वो सोचने लगा कि उसे क्या पोज लेना चाहिए। प्रशासन के जिस ऊंचे दायित्व को वो कंधे पर रखे था, उसे ध्यान में रख दो रास्ते अपनाए जा सकते हैं। बताए कि आखिर वह भी सामान्य मनुष्य है, उसे भी यदा कदा मनोरंजन लगता है। दूसरा ये कि वो इस सिनेमा वगैरह देखने के छुकरपन से ऊपर उठ चुका है, पर क्या करे, मजबूरी है, जाना पड़ता है। वो बोला, बेबी बहुत पीछे पड़ रही है, डैडी चलो अच्छी पिक्चर है। फिर उसने कंधे उचकाए, ठीक है भाई चलेंगे।
कुछ रुक कर उसने छोटे अफसर से आंख मिलाकर कहा, वाकई अच्छी पिक्चर है। छोटा अफसर जिसके चेहरे पर वो मुस्कुराहट अभी भी अटकी हुई थी, एकाएक घबरा गया। सिर झुकाकर बोला, सुना तो मैंने भी यही है सर, कोई बता रहा था कि अच्छी पिक्चर है। हम्म there is that famous क्या नाम है उसका, एलिजाबेथ टेलर और दूसरा एक्टर भी मशहूर है, आप क्या नाम भूल रहा हूँ। बड़े अफसर ने प्रश्नवाचक आंखों से छोटे अफसर को देखा। छोटे अफसर ने सिर झुकाकर बालों पर हाथ फेरा जैसे वो याद कर रहा हो। फिर कुछ शर्मिंदा होकर बोला, मैं मालूम करके बताऊंगा सर। बड़े अफसर ने बिना कुछ कहे पास की रैक से एक स्थानीय अंग्रेजी अखबार उठाया और उसके आखिरी पृष्ठ पर नज़र डालकर विज्ञापन खोज लिया और बोला, Richard Burton, Richard Burton, yes yes sir, Richard Burton. छोटे अफसर ने उसी शर्मिंदगी से कहा जैसे एक्टर का नाम न जानना मूलतः उसका कसूर हो। बड़े अफसर के कमरे से आकर छोटे अफसर ने सबसे पहले गुप्ता को फ़ोन लगाया। क्या कह रहे हो? मक्खियां मार रहे हैं। कल वो पिक्चर देखने चल रहे हो? Who is afraid of Virginia Woolf? Who is afraid of क्या? वर्जीनिया वुल्फ। क्या नाम रखते हैं साले। अपन नहीं चल रहे भैया, कल मिसेस का करवा चौथ का व्रत है, कल तो घर पर ही ड्यूटी देनी पड़ेगी। अरे चल यार, सब जा रहे हैं। कौन जा रहा है? अपना साहब जा रहा है विद फैमिली। अच्छा, अब गुप्ता नर्म पड़ा। क्या वाकई अच्छी फिल्म है? जवाब में गुप्ता को एलिजाबेथ टेलर और रिचर्ड बर्टन के नाम सुनने को मिले। वो तैयार हो गया। वो सचिवालय में किसी रेस में पीछे नहीं रहना चाहता था। उसने त्रिवेदी को बताया, त्रिवेदी ने शर्मा को। शर्मा के कमरे में दास गुप्ता बैठता था, जिसे जौहरी और अगाशे को पता चला। धीरे धीरे सचिवालय के सारे कोने से एक ही बात सुनाई देने लगी, Who is afraid of Virginia Woolf? बड़ा साहब जा रहा है विद फैमिली। हम्म, सब जा रहे हैं। Who is afraid of Virginia Woolf with family. सचिवालय से ये खबर छन कर हेड ऑफ द डिपार्टमेंट्स के दफ्तरों में पहुंच गई कि सचिवालय में सब लोग कल दिखाई जाने वाली किसी अंग्रेजी सिनेमा की बात कर रहे हैं। डेप्यूटी और असिस्टेंट डायरेक्टरों तक खबर पहुंची। राजधानी में सरकारी दौरे पर आए ज़िले के अफसरों ने भी तय किया कि सभी लोग जिस काम में शुमार हैं, हमें भी हो जाना चाहिए। शाम को बंगलों के ड्राइंग रूम में इस पर चर्चा होती रही। सुना अच्छी पिक्चर है। रात के दस बजे तक शहर के पुलिस अफसरों को पता चल गया कि कल आला अफसरान एक अंग्रेजी फिल्म देखने जा रहे हैं जो फला टॉकीज में लगी है। उन्होंने गालियां बकी, साली रविवार की सुबह भी वर्दी कसनी पड़ेगी।
तय हुआ कि इंतज़ाम लगेगा। चार कांस्टेबल, एक सब इंस्पेक्टर, दो अनुभवी ट्रैफ़िक मैनों को सुबह नौ बजे सिनेमा पर हाजिर रहने के ऑर्डर मिले। उन्होंने एड़ी ठोक कर जवाब दिया, जी हजूर। अफसर लोग आए। एक के बाद एक कारें धीरे धीरे रेंगती हुई सिनेमा के अहाते में घुसने लगी। कुछ स्कूटरों पर थे, कुछ पराई कारों में घुस लिए थे। होम सेक्रेटरी की गाड़ी आती देख पुलिस का सब इंस्पेक्टर, जो सिनेमा के मैनेजर के कमरे में घुस फोकट का कोका कोला पी रहा था, अधूरी बोतल छोड़कर बाहर आ गया। अंग्रेज़ी के कुछ लेक्चरर बस से उतरकर दो रुपए वाला टिकट खरीद कर अंदर जाने लगे। तभी उन्होंने कॉलेजिएट ब्रांच के एक उपसचिव की कार अंदर आते देखी और वो ठिठक गए। तबादलों के मामले में डरे हुए ये लोग उसे मक्खन लगाते क्योंकि रविवार की मुक्त सुबह थी और ऐसा वक्त इन कामों के लिए उपयुक्त होता है। पर वो उपसचिव अपनी पत्नी को साथ ले कमिश्नर की तरफ़ चला गया, जो अकेले में खड़ा चुरुट पी रहा था। वो लेक्चरर उन छात्रों से बातें करने लगे जो एलिजाबेथ टेलर को देखने आए थे। धीरे धीरे जमघट बढ़ा, हाथ मिलने लगे। सजी सवरी अफसरों की पत्नियाँ साड़ी का पल्लू समेट परस्पर नमस्ते करने लगी। बालकनी के टिकट बेचने वाली खिड़की के सामने क्यों बढ़ता गया। राजधानी में सरकारी काम से आए ज़िले के वो दोनों अफसर जो चौड़े पायचे के पतलून और बंद गले के कोट पहने थे, अपनी बढ़ी हुई तोंदों के बावजूद झुके झुके जा रहे थे। उनके लिए ये दिव्य अवसर था, जब सारे बड़े अफसर एक जगह अच्छे मूड में उपस्थित थे। उन्हें सबको सलाम करने का मौका मिल रहा था। कुछ अफसर सचमुच अच्छे मूड में थे, पर सब नहीं। सामान्य रूप से वातावरण गंभीर था। कमिश्नर ने किसी सेक्रेटरी की बात पर ठहाका लगाया तो सब चौंक पड़े। कोई हंस नहीं रहा था। पीस कोर वाली दो अमरीकी छोकरियाँ जब बहुत घुल मिलकर संचालक कृषि विभाग से बातें करने लगी तो युवा अफसरों का ध्यान उस ओर गया। जब बड़े अफसर की कार आई और वो अपनी पत्नी, लड़के व दो लड़कियों के साथ उतरा, तब सब बातें बंद कर उस ओर देखने लगे। उसने घूम घूम कर सबको देखा, हाथ मिलाए कुछ से, कुछ की ओर देख सिर्फ़ मुस्कुराया और बोला, जब सभी लोग पिक्चर देखने आए हैं तो ज़रूर अच्छी पिक्चर होगी। सबके चेहरों पर मुस्कुराहट तैर गई। बड़ा अफसर अंधेरे ठंडे कमरों में जीवन भर बैठा रहा है। उसके लिए वो दस बजे की धूप सहन करना कठिन था। उसने घड़ी देखी और कमिश्नर से कहा, अभी वक्त है, क्यों नहीं हम लोग हॉल में चलकर बैठे? इस पर सब लोग हॉल में जाने लगे। लोगों ने जल्दी से अपनी सिगरेटें बुझाई और अंदर चले। बड़े अफसर के अंदर जाने के बाद अब बाहर रहने का कोई धर्म रह नहीं गया था, पर अब सबको जल्दी थी। वो हॉल में अच्छी सीट चाहते थे जो असंभव थी, क्योंकि टिकट पर नंबर थे। बैठने के बाद वो इधर उधर देखकर पता लगा रहे थे कि कौन कौन आया है।
जिनकी लाइन के पीछे या आगे सुंदर लड़कियाँ बैठी थी, वो परस्पर ज़ोर ज़ोर से बातें कर रहे थे और बिला वजह छोटी छोटी बातों पर हंस रहे थे। उनका ख्याल था कि उनकी बातों से लड़कियाँ प्रभावित हो रही हैं। शायद वो हो भी रही हों, क्योंकि वो अपने चेहरे और अपने कपड़ों पर बहुत ज़्यादा ध्यान देने वाली मूर्ख लड़कियाँ थीं, जो रिचर्ड बर्टन को देखने और एलिजाबेथ टेलर की नई अदाएँ सीखने आई थीं। पिक्चर शुरू हो गई। मार्था और जॉर्ज धीरे धीरे पार्टी से लौट रहे थे। वो घर में घुसते हैं। तब पहली बार एलिजाबेथ टेलर का चेहरा स्क्रीन पर आता है। यह है Virginia Woolf. Under secretary mister Pant ने धीरे से पास बैठी अपनी मोटी सी पत्नी से कहा, हमें तो वर्जिन नहीं लगे। पत्नी ने कहा, अरे नाम है वर्जीनिया वुल्फ इसका, वर्जिन से क्या संबंध? मिस्टर पंत ने कहा, तो अपने को मिसेस वुल्फ कहे ना ससुरी, वर्जीनिया काहे लगाती है जब है ही नहीं। अच्छा चुप रहो। मिस्टर पंत नजरें गड़ाकर सामने स्क्रीन पर वर्जीनिया वुल्फ को देखने लगे। इधर डेप्यूटी डायरेक्टर रामकरण जैन की पत्नी ने अपने पति से झुककर कहा, हमें तो ये खेल साइको जैसा लगे। नहीं, साइको जैसा नहीं, मजाकिया खेल है। हाँ भाई, खून कच्छर हो तो हमें बता देना, हम बाहर जाकर बैठ जाएँगे। वो बोली और फिर पास बैठी गुप्ता जी की पत्नी को बताने लगी कि साइको देखने के बाद उन्हें कैसे नींद नहीं आई थी पूरी रात। मोते साहब स्वभाव से मसखरे हैं। वो आनंद स्वामी और बंसीधर अलग ग्रुप बनाए कोने में बैठे थे। मोते ने बंसीधर के कान में कहा, कुछ भी कहो, अभी एलिजाबेथ टेलर बुढ़िया लगने लगी है। हम्म, वो बात नहीं प्यारे जो पहले थी। बंसीधर ने एक रसिक की पीड़ा से उत्तर दिया, पहले क्या जलवा था इसका, आय हाय। इसी समय मार्था को दिए जॉर्ज के किसी उत्तर पर डेप्यूटी सेक्रेटरी मेहता जोर से हंस दिए। मेहता दो बार यूरोप का दौरा कर चुके हैं, एक बार अमेरिका भी हो आए हैं, उन्हें अंग्रेजी समझ में आती है। जाहिर था कि वे हंसे हैं तो ज़रूर कोई मजाक की बात होगी। उन्हें हंसता देख कुछ और लोग भी हंसने लगे। कुछ लोगों को अफसोस हुआ कि उनसे कोई मज़ेदार डायलॉग मिस हो गया। वो कान खड़े कर डायलॉग पकड़ने की चेष्टा करने लगे, पर शीघ्र ही उन्हें थकान अनुभव होने लगी। कतार में बैठी उन मूर्ख लड़कियों में से एक ने पास वाली से कहा, बर्टन कितना हैंडसम लगता है ना? तुझे लगता होगा, मुझे तो नहीं लगता। कैसी है सुना? उसने दूसरी लड़की से कहा। कहती है मुझे बर्टन हैंडसम नहीं लगता। हाय रे, उसने ताज्जुब से देखकर कहा, क्यों री, तुझे बर्टन हैंडसम नहीं लगता? ये कह रही है कि मुझे बर्टन हैंडसम लगता है, तो मैंने कहा तुझे लगता होगा, मुझे नहीं लगता। मैंने ऐसे थोड़ी कहा, मैंने कहा बर्टन हैंडसम लगता है। वही मतलब वही, मैंने ऐसा थोड़ी कहा था कि सिर्फ मुझे ही हैंडसम लगता है, सबको लगता है। इसको तो शशिधर सबसे हैंडसम लगता है। चुप, उसने चिकोटी काटी। वही।
कॉलेजेट ब्रांच के मिस्टर पई ने गर्दन घुमाकर पीछे की सीट पर बैठी इन लड़कियों को देखा, जिनके शोर के कारण वो पिक्चर नहीं समझ पा रहे थे। बदले में मिस्टर पई की ओर उन लड़कियों ने घूर कर देखा और मुंह बिचका दिया। मिस्टर पई सामने देखने लगे। अब लड़कियां चुप थीं, मगर मिस्टर पई अभी भी कुछ समझ नहीं पा रहे थे। वो सचिवालय के उन चंद लोगों में से थे जिनका इंग्लिश ड्राफ्टिंग श्रेष्ठ माना जाता था और चीफ भी जिसमें कभी हेर फेर नहीं करता था। अजीब स्थिति थी। चित्र अंग्रेजी में था पर कथा का सूत्र पकड़ नहीं पा रहे थे। वो सब अपने ढंग से आधुनिक थे। देशी भाषा के लिए नफरत रख अंग्रेजी की मदद से उन लोगों ने अपना व्यक्तित्व बनाया था। फिर भी चित्र समझ नहीं आ रहा था। पर वे उठकर बाहर नहीं जा सकते थे। वे सब एक दूसरे को देखते हुए बैठे थे। उनका चीफ देख रहा था, वो देख रहे थे। इसी बीच एक कॉलेज का लड़का अपनी सीट से उठा और जेब में हाथ डाले धीरे धीरे बाहर निकल गया। उसे जाता देख सब हंसे। हंसकर उन लोगों ने यह सिद्ध किया कि वो चित्र समझ रहे हैं और वो लड़का नहीं समझ रहा। इंटरवल में सब उठे और बाहर आए। वो कोका कोला पीने लगे और एक दूसरे से हाथ मिलाने लगे। वे सब अंग्रेजी में बातें कर रहे थे और बहुत बुद्धिमान लग रहे थे। उनके उच्चारण सुधर गए थे। वे कंधे उचकाकर, हाथ फैलाकर बहुत अच्छे फ्रेजेस बोल रहे थे। चित्र ना समझ पाने की हीन भावना से मुक्ति के लिए वो खूब ठहाके लगा लगा कर बातें कर रहे थे। उस समय उन पर गर्व किया जा सकता था। स्मार्ट, intelligent, शार्प, आधुनिक और सुंदर पत्नियों के साथ वो बहुत अच्छे लग रहे थे। चित्र में जैसे जैसे तनाव बढ़ा, वो लोग एलिजाबेथ टेलर की एक्टिंग के कायल होते गए। शब्द नहीं, मात्र अभिनय कला प्रभाव छोड़ रही थी। वो देख रहे थे और चित्र के समाप्त होने की प्रतीक्षा कर रहे थे। चित्र समाप्त हुआ, वो उठे। उनके चेहरों पर प्रसन्नता थी। एक अच्छा चित्र देखने का संतोष लिए वो उठे। किसी को देख ऐसा नहीं लगता था कि उसे कुछ समझ नहीं आया। वे संतुष्ट थे। वे जो अपेक्षा करते थे, मानो वही उन्हें मिला हो। वो धीरे धीरे एक दूसरे की पत्नियों को सम्मान से मार्ग देते, मुस्कुराते बाहर आए। आते ही उनमें स्फूर्ति आ गई। लंच का वक्त हो रहा था। इसमें देर करना आधुनिकता और अफसरी के खिलाफ है। वो अपनी कारों में घुस हॉर्न बजाते एक दूसरे से रास्ता मांगने लगे। सिनेमा घर का अहाता जल्दी खाली हो गया। जिले के दौरे पर आए वो दोनों अफसर सबसे बाद निकल पूड़ी साग की दुकान की ओर बढ़े। ये बड़ा अच्छा रहा, सबसे मुलाकात हो गई। बड़े अफसरान के दर्शन हो गए, कुछ खबरें पता लग गई। कौन सी खबरें? वो सचिवालय के तबादलों की ताज़ी खबरें सुनाते दुकान में घुस गए।
सोमवार को फ़ाइल बगल में दाबे छोटा अफसर बड़े अफसर के कक्ष में घुसा और गुड मॉर्निंग करने के बाद बोला, कल पिक्चर कैसी लगी सर? बड़ा अफसर एक मिनट गंभीर रहा, सोचता रहा कि क्या कहे। फिर उसने कंधे उचकाए और बोला, it was a nice movie of course. दोपहर को छोटे अफसर ने अगाशे को बताया कि बड़े साहब को पिक्चर पसंद आई। वो कह रहे थे कि it was a nice movie. दोपहर बाद एकाएक सभी लोग who is afraid of Virginia Woolf की तारीफ़ करने लगे। क्यों भाई, कल की पिक्चर कैसी लगी? It was a nice movie, जवाब मिलता। शाम तक उन लोगों को जो पिक्चर जा नहीं सके थे अफसोस होने लगा कि उनसे एक ऐसा चित्र छूट गया जिसकी सब प्रशंसा कर रहे हैं। रात को गुप्ता जी की पत्नी ने पति से कहा, दस रुपए का नोट उड़ गया उस अंग्रेजी फिल्म के पीछे, उसके बजाय पड़ोसन देखते। अब क्या बताएं, सब देखने जा रहे थे तो हम भी चल दिए। कुछ देर रुककर बड़बड़ाने लगे, who is afraid of Virginia Woolf? Virginia Woolf से कौन डरता है? अरे सब डरते हैं, सब डरते हैं साले, किसी के बाप में हिम्मत नहीं कि ज़रा बोल दे। और फिर ज़ोर ज़ोर से हंसने लगे। आज की रीडिंग आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। आप अपने कमेंट्स यहाँ छोड़ सकते हैं या आप मुझे ईमेल भी कर सकते हैं। मेरा ईमेल आईडी है contact at crisp creatives dot com. आपके विचारों का, आपकी टिप्पणियों का मुझे इंतज़ार रहेगा। अगली बार फिर मिलेंगे एक और कहानी, कविता या लेख के साथ। तब तक अलविदा।